सतत्विकास लक्षियों की 2030 तक समयबद प्राप्ती में केवल 11 साल बचे होने के बावजूद संयुक्त रास्ट संग के सदस्य देशों में से एक भी पूरी तरह से अपने कानूनों, नीतियों या सारुजनिक बजट के फैसले को 2030 तक लैंगिक समानता के लक्ष तक सचने के लिए नहीं बदल पा रहे हैं, अर्बों की संख्या में लड़कियों और महिलाओं के लिए लैंगिक समानता के वादों को पूरा करने में विश्व के साथ साथ भारत भी अभी तक निश्चित तौर पर विफल रहा है, वैश्विक इस्त्री पूरुष समानता सु सुचकांक में 95 अस्थान पर है, अधिक्तम 100 अंकों में से सतत्विकास लक्ष के लैंगिक मामदंडों पर विभिने देशों के प्रदर्शन के मामले में भारत का स्कोर 56.2 रहा, यह सुचकांक गरीबी, स्वास, शिक्षा, साक्षर्ता, राजनितिक प्रतिनीधित्व और क इस तरह से लैंगिक समानता सुचकांक की हालिया सुची में भारत, धाना, रवांडा और भुटान जैसे देशों से भी पीछे है, यह अफ्रिकन विमन्स डेवलप्मेंट एवं कम्निकेशन नेटवर्क, एशिया पैसिफिक रिसोर्स एंड रिसर्स सेंटर फॉर विमन, ब सुचकांक में भारत दुनिया के 129 देशों में 95 पैदान पर है, भारत का सबसे जादा स्कोर SDG के स्वास्त के इंडिकेटर पर है, यह स्कोर 89.9 है, भूख एवं पोशन के इंडेक्स पर 76.2 और उर्जा छेतर में 71.8 है, भारत का सबसे कम स्कोर भागिदारी छेतर में यान के 18.3 है, उद्योग, बुनियादी धाचा एवं नवनमेश के इंडिकेटर पर यह स्कोर 38.1 है, और जलवायू के इंडिकेटर पर भारत के स्कोर 43.4 है, भारत एशिया और प्रशांद छेतर में निशले पाइदान पर है, एशिया और प्रशांद के 23 देशों में उसे 17 अस अस्थान पर है, जबके पाकिस्तान 113 अस्थान पर, वहीं नेपाल 102 और बांगलादेश 110 पाइदान पर हैं.